नमस्कार दोस्तों, सभी सम्मानित शिक्षक शिक्षिकाओं का मैं Kaushalendra Singh अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग मिशन प्रेरणा प्रश्नोत्तरी भाग छः के कुछ प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे और आपको अपने अनुभव और शिक्षण के आधार पर सही उत्तर देंगे। अगर किसी प्रकार की किसी प्रकार का अगर आपको त्रुटि लगे तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। सर्वप्रथम जो पहला प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है वह है कि प्रेरणा सूची में भाषा व गणित विषय के लिए दी गई कुल दक्षताओं की संख्या है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है हिंदी चौदह, गणित सोलह, दूसरा है हिंदी सोलह और गणित सोलह। जो तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है वह है हिंदी चौहत्तर और गणित चौहत्तर, और जो अंतिम ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर कि हिंदी पैंसठ और गणित पैंसठ। तो जो इसमें जो तीसरा विकल्प है बिल्कुल ही राइट है, हिंदी चौहत्तर और गणित चौहत्तर। तो बिल्कुल ही सही आंसर है ये। अब हम पुनः अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। जैसा दूसरा प्रश्न आपको स्क्रीन पर है कि प्रेरणा सूची में भाषा के लिए दी गई दक्षताएं किस विषय के लिए हैं। तो जो इसमें पहला ऑप्शन दिया हुआ है वह अंग्रेजी है, दूसरा ऑप्शन जो दिया है वो संस्कृत है, तीसरा ऑप्शन है हिंदी और अंग्रेजी, और चौथा ऑप्शन है आपका हिंदी। तो जो इसमें जो सही ऑप्शन है वह है आपका हिंदी, बिल्कुल ही राइट आंसर है। अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। जैसा प्रश्न है प्रेरणा सूची को कहाँ चस्पा करना है, तो पहला ऑप्शन दिया है विद्यालय के बाहरी दीवारों पर, दूसरा ऑप्शन दिया है पुस्तकालय में, तीसरा है कक्षावार प्रत्येक कक्षा की दीवारों पर, और चौथा और अंतिम यहाँ पर जो ऑप्शन दिया है वह है प्रधानाध्यापक कक्ष में। तो जो इसमें सही ऑप्शन है वो कक्षावार प्रत्येक कक्षा की दीवारों पर, बिल्कुल ही तर्कसंगत न्यायसंगत आंसर है ये। हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आ, जैसा छात्रों के एक समूह में कुछ छात्र किसी चित्र या अनुभव पर दो से तीन वाक्य सही लिख लेते हैं, जबकि कुछ छात्र चार से छः वाक्यों के संदेश वाले पत्र लिख लेते हैं। यह दक्षता संबंधित है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन दिया है कि कक्षा दो एवं कक्षा चार से, दूसरा कक्षा तीन एवं कक्षा चार से, तीसरा ऑप्शन दिया है कक्षा चार एवं कक्षा पाँच से, और जो अंतिम यहाँ पर ऑप्शन दिया है कक्षा एक एवं कक्षा दो से। तो जो इसमें सही ऑप्शन है वह है कक्षा दो एवं कक्षा चार से, पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल ही आपका राइट है। अब हम नए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
तो यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वह प्रेरणा सूची में सम्मिलित किया गया है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन आपके सामने हैं। पहला है प्रेरणा लक्ष्यों को, दूसरा है विषय संबंधित दक्षताओं को, तीसरा है शिक्षक द्वारा विद्यालय में किए जाने वाले कार्यों को, और जो अंतिम यहाँ ऑप्शन दिया है छात्रों के उपचारात्मक शिक्षण हेतु प्रस्तावित कार्यों का। तो यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है वह आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है, वह है विषय संबंधित दक्षताओं को। अब हम पुनः नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वह है कि एक दक्षता जिसमें बच्चे खुली व बंद आकृतियों को समझ व पहचान सकते हैं, कौन सी है और किस कक्षा के लिए है। यहाँ भी चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है कक्षा एक दक्षता पाँच, कक्षा दो कक्ष दक्षता छः, कक्षा तीन दक्षता दस, कक्षा चार दक्ष, दक्षता दस। तो यहाँ जो है आपका जो सही आंसर है वह है आपका कक्षा चार दक्षता दस। और मैं आपको बहुत जल्द ही कक्षावार दक्षताओं को लेकर आपको वीडियो आपको दूंगा और जल्दी ही इस पर काम करूंगा, तो उससे भी आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर होंगी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वह है कुछ छात्र अपरिचित शब्दों शब्दों जिसमें संयुक्ताक्षर से बने हुए बहुअक्षरी शब्द भी सम्मिलित हैं। ये भी बता दें संयुक्ताक्षर का मतलब हुआ छत्रंज्ञा, तो को शुद्धता से पढ़ लेते हैं और तीन अंक की संख्या को एक अंक की संख्या से गुणा भाग कर सकते हैं। यह दक्षताएं संबंधित हैं। अब यहाँ पहला ऑप्शन दिया हुआ है कक्षा दो व कक्षा तीन के छात्रों से, दूसरा ऑप्शन दिया है कक्षा पाँच के छात्रों से, और जो तीसरा है कक्षा तीन के छात्रों से, और चौथा है कक्षा चार व कक्षा पाँच के छात्रों से। तो जो इसमें सही ऑप्शन है वह है कक्षा तीन के छात्रों से। बिल्कुल ही सही प्रश्न का सही आंसर ये है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। तो यहाँ पर स्क्रीन पर जैसा आपको आपके सामने है कि छात्र चित्र के माध्यम से किसी कहानी को घर की भाषा में हाव भाव व शब्दी शब्दावली का इस्तेमाल करते हुए सुना सकता है। यह दक्षता संबंधित है। यहाँ पर भी चार ऑप्शन दिए हुए हैं। कक्षा तीन मौखिक अभिवृत्ति एवं वर्णन, कक्षा चार मौखिक पाठन प्रवाह, कक्षा दो मौखिक अभिवृत्ति एवं वर्णन, और जो अंतिम यहाँ पर ऑप्शन है कक्षा एक पढ़कर समझना। तो ये जो चार ऑप्शन हैं इसमें जो सही ऑप्शन है वह है कक्षा दो, मौखिक अभिवृत्ति एवं वर्णन। अब हम पुनः नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। छात्र घड़ी देखकर समय बता लेते हैं एवं सभी आंकड़ों को टेली मार्क्स द्वारा संग्रहित करके चित्र के माध्यम से दर्शाकर निष्कर्ष निकाल लेते हैं। यह दक्षता संबंधित है। इसमें भी आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है कक्षा एक सामान्य गणित एवं डेटा संधारण से, दूसरा है कक्षा दो सामान्य गणित एवं डेटा संधारण से, कक्षा तीन, तीसरा ऑप्शन है कक्षा तीन सामान्य गणित एवं डेटा संधारण से, और जो अंतिम है कक्षा पाँच सामान्य गणित एवं डेटा संधारण से। तो जो इसमें जो सही ऑप्शन है वह है आपका थर्ड ऑप्शन, कक्षा तीन सामान्य गणित एवं डेटा संधारण से। इसी प्रकार जो अंतिम प्रश्न इस प्रश्नोत्तरी का है वह है कि मिशन प्रेरणा के अंतर्गत तालिका की उपयोगिता क्या है। तो यहाँ पर भी चार ऑप्शन दिए हुए हैं। शिक्षण के कौशल में वृद्धि, पहला ये उपयोगिता बताई जाती है। दूसरा है विद्यालय के शैक्षिक गुणवत्ता जांचने हेतु, तीसरा कक्षा शिक्षण को रोचक और प्रभावी प्रभावपूर्ण बनाने हेतु, और जो अंतिम है वह है उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान करने हेतु। तो देखिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है, खासकर छात्र छात्राओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसका जो सही ऑप्शन है वह है उपचारात्मक शिक्षण। इसे बोलते हैं remedial teaching. Remedial teaching after diagnosis के बाद आता है, जो निदानात्मक परीक्षण होता है उसके बाद ही आता है कि हम कक्षा में छात्र छात्राओं को पहले हम डायग्नोस कर लें कि आखिर उनको प्रॉब्लम क्या है, और जब हम डायग्नोस कर लेते हैं, जिसे निदात्मक निदानात्मक परीक्षण बोलते हैं, उसके बाद ही हम रिमीडियल जो है टीचिंग करते हैं, अर्थात उनके अलग से एक्स्ट्रा क्लास लगाते हैं, उनके लिए अलग से शिक्षा की व्यवस्था करते हैं, अलग से टाइम देते हैं। तो ये भी मिशन प्रेरणा का बहुत इंपॉर्टेंट जो है रोल है इसमें, खासकर रिमीडियल टीचिंग में। तो इस प्रकार से आज जो प्रश्नोत्तरी के प्रश्न हैं उसको हम लोगों ने उनका उत्तर जाना। अन्य वीडियोस के लिए आप मेरे वीडियोस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मिशन प्रेरणा से संबंधित जितनी भी प्रश्नोत्तरी हैं उनके आपको सही आंसर मिल सके। आ, मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।
We're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only.